कभी कभी अपने शहर में बैठ करके दूसरे शहरों की ना रेसिपी बहुत याद आती है। जैसे मुझे दिल्ली की आज halwa mathri बहुत याद आ रही थी और बहुत ज़्यादा उसको क्यूरियोसिटी हो रही थी मुझे खाने की। तो क्या करें, तो मैंने बना दिया फटाफट घर में ही halwa mathri की रेसिपी। तो आपने ये रेसिपी ट्राई करी है कि नहीं करी है अभी तक? और नहीं करी है तो ये रेसिपी परफेक्टली आपके लिए। तो हे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी दोस्त शाजिया और आप सबका welcome है मेरे channel cook daily with Shazia में। आज जो मैं अपने दोस्तों के लिए रेसिपी लेकर के आई हूँ वो है दिल्ली की मशहूर हलवाइयों की बनी हुई halwa mathri की रेसिपी, जो नाश्ते में ज़बरदस्त वहाँ चलती है। तो मुझे आज बहुत ज़बरदस्त याद आ रही थी, तो मैंने कहा आज मैं अपने आप बना रही हूँ घर में, तो अपने दोस्तों को भी साथ भी शेयर करूँ ये रेसिपी। बनाने में बहुत आसान है, लेकिन खाने में ये लाजवाब होती है। बच्चे तो बच्चे, बड़े भी इसके फ़ैन होते हैं। तो एक दफ़ा इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे अपना फीडबैक देना बिल्कुल भी ना भूलें। रेसिपी पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हाँ, इसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इस रेसिपी का फुल मज़ा ले सकें। देखिए क्या ज़बरदस्त इसका क्रंच आएगा ना, बयान नहीं कर सकती। अब हलवाइयों के पास तो आते आते ना ये सॉफ्ट हो जाती है, तो अपने आप घर में बनाएं, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे एक बोल के अंदर एक कप मैदा, आधा कप हम लेंगे सूजी का, साथ में ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब हम नमक और इसके साथ साथ हम इसमें ऐड करेंगे बस दो बड़े चम्मच देसी घी के। अब चूँकि हम घर में बना रहे हैं तो हम देसी घी में बनाएंगे, बहुत ही ज़बरदस्त इसका फ्लेवर आएगा। अब इसको अच्छी तरीके से हम पहले मिक्स कर लेंगे चार, चारों तरफ से अपने हाथों से। इसके बाद हम थोड़ा थोड़ा पानी इसके अंदर ऐड करेंगे। ज़्यादा पानी एक साथ नहीं डालना है क्योंकि इसके अंदर सूजी है ना, जल्दी से गीली हो जाएगी पूरी। थोड़ा थोड़ा हम पानी हाथों में लेंगे और इसका एक परफेक्ट सा डो बना लेंगे। बहुत ज़्यादा टाइट ना हो और बहुत ज़्यादा लूज़ भी ना हो, क्योंकि सूजी है तो ज़्यादा टाइट कर देंगे तो वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगी और लूज़ करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा लूज़ हो जाएगी। तो एक नॉर्मल सा परफेक्ट सा डो बनाना है, ना ही बहुत ज़्यादा वो टाइट हो ना ही बहुत ज़्यादा वो लूज़ हो। परफेक्ट सा डो तैयार करके हम इसको रेस्ट करने देंगे क्योंकि सूजी है, सूजी को फूलने के लिए तकरीबन पाँच से सात मिनट चाहिए चाहिए होते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमारा डो कंप्लीट रेडी हो चुका है। हमें इसको हमें मसलना नहीं है, कुछ भी नहीं करना, बस इसको कवर करके हम दस मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। अब जब तक हमारा डो रेस्ट कर रहा है हम तैयार कर लेते हैं अपना halwa झटपट से फटाफट से। यहाँ पर मैंने तीन बड़े चम्मच तकरीबन देसी घी के ऐड करे हैं। उसके अंदर हम ऐड करेंगे एक कप भर के सूजी। घर का कोई भी एक कप ले लें, उसी से सारी मेज़रमेंट करें तो आपका परफेक्ट सा हमेशा रेशो रहेगा, तो इतना ख्याल रहे। और सूजी को अब हम अच्छे तरीके से करेंगे मिक्स और करेंगे इसकी भुनाई। कभी भी जब हम sooji ka halwa बनाते हैं ना तो उसकी भुनाई बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हमने सूजी को परफेक्टली भुना तो आपका halwa लाजवाब तैयार होगा, इस चीज़ का ख्याल रखना है बस हमें। और सूजी को भूनने के टाइम पे बस इस बात का ख्याल रहे कि गैस की फ्लेम हमेशा मीडियम टू लो फ्लेम पे रहे।
क्योंकि अगर तेज़ आंच पे आपने सूजी भूनी तो ज़रा सी नज़र हटी और दुर्घटना घटी वाला हिसाब किताब हो जाता है। तो हमेशा याद है थोड़ा सा टाइम लगता है इसको भूनने में, लेकिन परफेक्टली आपको मीडियम टू लो फ्लेम पे बहुत ज़बरदस्त आपकी सूजी थोड़ी देर में भुन जाती है। और इसके अंदर से एक प्यारी सी खुशबू आने लगती है और थोड़े, थोड़ा आपके सूजी का जो कलर होता है ना, वो थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके चेंज होने लगता है। हमें बिल्कुल इसको ब्राउन नहीं करना है। ये जो हलवाइयों वाला halwa है, इसको हम बना रहे हैं बिना मावे का, बिना ड्राई फ्रूट्स का ये बनता है और लाजवाब होता है इसका टेस्ट। हाँ इसके अंदर एक फ़ूड कलर डलता है, ऑरेंज फ़ूड कलर, वो ज़रूरी है। ये देखिए, हमें इतना ही बस ब्राउन करना है, इससे ज़्यादा हम ब्राउन इसको नहीं करेंगे। अब ना हमें चाशनी बनानी है, इसी के अंदर हम ऐड करेंगे हाफ़ कप के करीब चीनी, वही कप हमने यूज़ करा जिस कप से हमने सूजी ली थी और जिस कप से हमने मैदा और जिस कप से हमने मैदे के लिए सूजी इस्तेमाल करी थी, वही एक कप हमने सब चीज़ों में इस्तेमाल करा है। और इसके अंदर ऐड कर दिया पानी और ऐड करा है यहाँ पर वन फोर्थ टी स्पून के करीब food colour, orange food colour. ये चाहे तो आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे ना बाज़ार वाला जो कलर भी तो आना ज़रूरी है ना हलवाइयों वाला, तभी तो मज़ा आएगा ना halwa mathri खाने का मज़ा, जो दिल्ली वाली परफेक्ट halwa mathri की रेसिपी है। अब इसे हम मिक्स करने के बाद एक अच्छा सा बॉयल आने देंगे। बॉयल आने पे हम इसको कर देंगे फुल फ्लेम पे और जैसे ही इसके अंदर बॉयल आ जाएगा, ये परफेक्ट सा बॉयल आए, इसको मिक्स करेंगे हम अच्छे तरीके से। और मिक्स करने के बाद फ़ौरन ही हम गैस की फ्लेम को कर देंगे सिम पे, क्योंकि अब ये पूरे तरीके से पकेगी सिम आँच पे। और गैस की फ्लेम को सिम आँच पे करते ही पता है सूजी बिल्कुल परफेक्टली एक से दो मिनट के अंदर ही बिल्कुल गाढ़ी होने लगती है। और जैसे ही वो गाढ़ी होने लगेगी, अब आप यहाँ पर मीडियम आँच पे कर दें या जब चलाने लगें तो मीडियम आँच पे या फुल फ्लेम पे भी आप इसको चलाते रहेंगे ना, ये अपना थिकनेस बिल्कुल लेती जाएगी और परफेक्ट से आपका halwa बिल्कुल बन करके हो जाएगा रेडी। ना हम ये बाज़ार वाले हलवे में मावा डालेंगे, ना ही हम कोई ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। यही होता है बाज़ार वाला जो halwa mathri का मेन halwa होता है। वैसे तो सूजी के हलवे कई तरह से बनते हैं, एक बार इस तरह से भी बना करके ट्राई करके देखें, बहुत ही लाजवाब सा halwa है। चलिए तब हमारी रेसिपी हो गई है हलवे की बिल्कुल रेडी। हम इसको करेंगे कवर करके साइड कर देंगे और हम बनाएंगे अब अपनी मठरियाँ। चलिए तब अब हम इसको कवर कर देते हैं और करते हैं मठरियाँ बनाने की प्रिपरेशन रेडी। एक पैन के अंदर सबसे पहले हम ऐड कर लेंगे कोई सा भी स्मेल फ्री कुकिंग ऑयल, जो भी फ्लेवर आपको पसंद हो। अब जब तक हमारा तेल गर्म हो रहा है, हम अपने डो को दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और इसका एक परफेक्ट सा डो बना लेंगे। दो डो हमारे तैयार हो जाएंगे। ये देखिए दोनों परफेक्ट से डो हमारे बिल्कुल हो गए हैं रेडी। अब हम इनको करेंगे साइड और हम अपने कुकिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर थोड़ा ऑयल लगा करके इसको ग्रीस करेंगे और बेलन को भी हम अपने अच्छे तरीके से ग्रीस कर लेंगे पहले। और हम अपना एक डो लेंगे और उसे बारीक सा रोटी की तरह पतला बिल्कुल बारीक सा बेल लेंगे।
क्योंकि जितना अच्छा हम बारीक इसको बेलेंगे ना, उतनी ही अच्छी हमारी क्रिस्पी मठरियाँ तैयार होंगी। और अगर आपके पास कोई सा भी कुकी कटर नहीं है तो आप कोई से भी छोटे ढक्कन ले लें किसी भी डब्बे का, उससे आप यहाँ पर मठरियों की शेप काट सकते हैं। चूँकि मेरे पास कुकी कटर है तो मैं ये मिडिल साइज़ वाला कुकी कटर ले रही हूँ और उसको अच्छी तरीके से प्रेस करते हुए सारी की सारी मठरियाँ कट करके निकाल लूँगी। और इसी तरह से हम दूसरी पूरी बेल करके जितनी हमें मठरियाँ बनानी हैं उतनी हम मठरियाँ तैयार कर लेंगे। और जो बचा हुआ हमारा मैदा होगा या आटा होगा तो हम उसको कुछ नहीं करेंगे, वेस्ट नहीं करना है हमें। हम चाहें तो उसके नमक पारे आराम से कट करके इसके नमक पारे तल करके निकाल सकते हैं और बहुत ही क्रिस्पी आपके नमक पारे भी घर में रेडी हो जाएंगे। वैसे तो दिल्ली की जो मठरियाँ होती हैं वो थोड़ी फूली फूली सी होती हैं, लेकिन मुझे क्रिस्पी मठरियाँ बहुत पसंद हैं। उसके लिए हम यहाँ पर ना छुरी की हेल्प से इनके अंदर एक डॉट्स डाल देंगे ताकि ये फूले नहीं। अब सारी मठरियों को तेल हमारा गर्म हो चुका है, एक एक करके हम सारे मठरियों को तेल के अंदर असेंबल करते चले जाएंगे। ये एक दूसरे के साथ बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगी, इस चीज़ की गारंटी है। तो अब हम सारी मठरियों को एक साथ ही जो दूसरी हमने बैच तैयार करा था उसको भी हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे और फर्स्ट बैच को भी ऐड कर लेंगे। दोनों बैचों को एक साथ हम बना करके मठरियों को फ्राई करने के लिए रख देंगे। यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम का ख्याल रखना है कि हमें मीडियम टू हाई फ्लेम रखना है, मीन्स हाई फ्लेम से थोड़ा सा कम। और मठरियों को तलने के टाइम पे इस बात का ख्याल रखना है कि हम बीच बीच में चम्मच को चलाते रहेंगे ताकि वो नीचे से या किसी भी एक साइड से बिल्कुल लाल ना हो जाए और परफेक्टली चारों तरफ से सारी की सारी मठरियाँ एक जैसी सिकें। अब चूँकि हमारी मठरियाँ निकालने के टाइम पे हमारा कैमरा बंद हो गया था, यहाँ पर परफेक्टली हमारी मठरियाँ हो गई रेडी। हम यहीं पर अपनी सारी मठरियों को निकाल लेंगे। अब भाई halwa भी रेडी है और मठरियाँ भी रेडी हैं, तो हम चलें इसको सर्व करने के लिए। आप भी बनाएं इस halwa mathri की रेसिपी को, बहुत ही लाजवाब सी रेसिपी है। आप अपने बच्चों को टिफ़िन में भी ये दे सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है। तो ट्राई करें इस रेसिपी को और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इसको फुल एंजॉय करें। रेसिपी पसंद आ जाए तो उसे अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में भी ज़रूर शेयर करें। चलिए, तो अगर आपको मेरी ये झटपट से बनने वाली halwa mathri की रेसिपी पसंद आ गई हो तो मेरे वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो अब आपकी दोस्त आपसे विदा चाहती है, फिर इंशाल्लाह नई नई वीडियोस और नई नई आसान सी रेसिपीज़ के साथ आपसे मुलाकातें होती रहेंगी। तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआओं में बहुत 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 याद रखिए। अल्लाह हाफिज़। एंजॉय your halwa mathri.